दर्शकों नमस्कार। Chandigarh Speaks कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आम जनता के अधिकारों की सुरक्षा के लिए सरकार समय-समय पर बहुत से एक्ट यानी कि अधिनियम लेकर आती है और अगर हमें उन अधिनियमों के बारे में सही और पूरी जानकारी नहीं है तो कोई भी हमारे उन अधिकारों का हनन कर सकता है। इसलिए Chandigarh Speaks कार्यक्रम में हम ऐसे ज्वलंत मुद्दे आपके लिए लेकर आते हैं जो सीधे तौर पर आपसे और हमसे जुड़े रहते हैं। और आजकल आपने देखा ही होगा कि एक एक्ट है जो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, वो है POCSO Act. आज इस कार्यक्रम में हम बात करने वाले हैं इसी एक्ट के बारे में, आखिर ये एक्ट है क्या और विस्तृत चर्चा होगी इस एक्ट के बारे में। तो हमारे मेहमान स्टूडियो में कौन-कौन हैं उनसे आपका तारुफ करा दें। सबसे पहले स्वागत करना चाहेंगे कार्यक्रम में डॉक्टर मदनजीत कौर सहोता का, जो member secretary JJ board Chandigarh से हैं, और एडवोकेट राजकुमार चौहान का, जो कि honorary secretary bar council Punjab and Haryana से हैं। तो आप दोनों का कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। और सबसे पहले सहोता आपसे जानना चाहेंगे मैडम कि ये जो POCSO Act है ये कब अस्तित्व में आया और इसे बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्या उद्देश्य था इसे बनाने के पीछे का?
आ, शुक्रिया। ऐसा है कि जो एक्ट कभी कोई भी आता है तो उसकी पहले बैकग्राउंड होती है, उसकी ज़रूरत महसूस की जाती है कि इसी प्रकार ये जो protection of children against sexual offences की ज़रूरत पड़ी, ये बच्चों का जो सेक्सुअल हरासमेंट है, सेक्सुअल असॉल्ट है, पोर्नोग्राफी से बच्चों को बचाने के लिए और उनका जो कोई ऐसा अपराध होता है उसके लिए एस्टेब्लिशमेंट ऑफ स्पेशल कोर्ट्स का प्रावधान इस एक्ट में हुआ।
जी। hmm हम्म जी। हम्म हम्म जी।
ये एक्ट आपने पूछा कब शुरू हुआ?
जी।
ग्यारह दिसंबर 1992 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो कन्वेंशन ऑफ चाइल्ड राइट्स हुई थी और जनरल असेंबली यूनाइटेड नेशंस ने उसका पास किया था, उस पर जब सिग्नेचर की उसको माना तो तब से ये एक्ट जो है हमारे लागू हुआ, ताकि जो बच्चों के अगेंस्ट अपराध हो रहे हैं, जो उनकी एक्सप्लॉयटेशन हो रही है, उनकी जो डेलिकेट जो उनका टेंडर एज है उसका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, उसको बचाने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, उसकी प्राइवेसी कॉन्फिडेंशियलिटी को रिस्पेक्ट करने के लिए ये जो एक्ट है ये एग्जिस्टेंस में आया।
हम्म हम्म जी। हम्म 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 जी। जी। हम्म जी। जी। एडवोकेट राजकुमार चौहान, अब आपसे जानना चाहेंगे कि जब आईपीसी ऑलरेडी था तो ये ये जो POCSO Act है ये क्यों लाए, क्या डिफरेंस है दोनों में, क्या कुछ ख़ास है इसमें कि ये लाने की ज़रूरत पड़ी एक्ट को?
देखिए मैडम, जैसा कि अभी डॉक्टर सहोता मैडम ने बताया कि कुछ इसके बैकग्राउंड होते हैं जिसकी वजह से जो एक्ट जो है ना वो उसको इम्प्लीमेंट किया गया।
जी।
ये एक्ट जो भारत में 2012 में 14 नवंबर को इसको अधिनियम को लागू किया गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
आपने अभी भी जो पूछा कि जब आईपीसी थी तो एक्ट की ज़रूरत क्या थी।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
देखिए मैडम, आईपीसी के अंदर जो ठीक है ऑफेंसेस होते हैं सोसाइटी में, उनको पनिश करने के लिए आईपीसी is there, लेकिन कुछ एक लकूने ऐसे थे कि वो आईपीसी में उसको कवर अप नहीं किया जा सकता था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
आईपीसी में ऑलरेडी ऑफेंस अगेंस्ट वुमेन्स हैं, तो उसमें जो डिफ़िकल्टीज जो आ रही थी वो ये आ रही थी कि भी एक तो जो ऑफेंस अगेंस्ट चिल्ड्रन, आईपीसी के अंदर जो ऑफेंस अगेंस्ट वुमेन थे, अगर जो चिल्ड्रन के खिलाफ जो भी ऑफेंसेस हो रहे हैं उसमें जो है ना मेल भी है और फीमेल भी है।
हम्म। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
जो चिल्ड्रंस हैं, जो बच्चे हैं, उनके जो मेल है उनके खिलाफ भी आपको जो ऑफेंसेस है उसमें कवर अप नहीं हो रहे थे। अगर हो रहे थे तो जो अगर उसको कोई कोई भी जो चिल्ड्रंस को सेक्सुअल हैरेसमेंट थी, जो उसमें जो मेल था उसको 377 में लेके आना था, लेकिन उसमें वो कवर अप नहीं हो रहा था। और वो जो एक जो जो आईपीसी के जो ऑफेंसेस जो उसमें सेक्शन थे वो एक किस्म से जो चिल्ड्रन के खिलाफ जो ऑफेंसेस थे उनकी बजाय आईपीसी के जो सेक्शन थे वो एक किस्म से टूथलेस टाइगर का वो प्रूव हो रहे थे कि उस तरीके से थे कि उसमें जो जो ऑफेंसेस थे वो इसीलिए बढ़ते चले गए क्योंकि उसमें आईपीसी के अंदर उनको ठीक तरीके से कवर अप नहीं किया जा सकता था।
बिल्कुल सही। जी। जी। हम्म हम्म।
और इसीलिए इसको जो the protection of the children from sexual offences act 2012 को लाया गया और उसके अंदर 2019 में एक अमेंडमेंट भी आई है।
हम्म हम्म। जी, अमेंडमेंट कौन सी है, अगर वो भी साथ में ही जान लें आपसे। जी।
चिल्ड्रन जो प्रोटेक्शन एक्ट की अमेंडमेंट आई है उसमें कुछ ऑफेंसेस में जो है ना उसकी जो पनिशमेंट है उसको एनहांस किया गया है और प्रजम्पशन को उसमें दिया गया है। दो तीन उसमें अमेंडमेंट आई है, 2019 की अमेंडमेंट है 2012 के बाद में, और मेन एक्ट 2012 ही है जो 14 नवंबर 2012 में जो इम्प्लीमेंट हुआ था।
हम्म हम्म हम्म। जी, अब डॉक्टर सहोता आपके पास आना चाहेंगे कि अमेंडमेंट हुई, बहुत सी कमियां रह जाती हैं जब गवर्नमेंट को लगता है कि इन कमियों को दूर करना है तो संशोधन आ जाता है। तो आपको क्या लगता है कि इस एक्ट में भी क्या कोई कमी है? अगर कमियां हैं तो कौन-कौन सी हैं?
देखिए, सबसे पहले मैं फिर थोड़ी सी बैकग्राउंड पे जाना चाहूँगी कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका article article 15 clause 3 states को एम्पावर करता है कि बच्चों के लिए स्पेशल उसके लिए प्रोविज़न बनाएं ताकि उनकी सुरक्षा की जा सके।
जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। जी।
इसी प्रकार हमारा आर्टिकल 39 है, वो कहता है कि बच्चों की मासूमियत का ध्यान रखना, उनकी वेल बीइंग जो है, उनकी जो परवरिश है, उनके जो राइट्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करना ताकि उनकी पर्सनालिटी अच्छी डेवलप कर सके।
बिल्कुल।
ये हर स्टेट का पैरामाउंट इम्पोर्टेंस की बात है।
हम्म हम्म। जी।
जैसे आप कह रही हैं कि क्या लैकुना रह जाती है।
हम्म हम्म।
देखिए, ये जो एक्ट बना है ये जेंडर न्यूट्रल है, इसमें ये नहीं है कि आदमी औरत उसमें कोई फ़र्क है।
बिल्कुल। जो बहुत अच्छी बात है।
दूसरा है, हाँ जी, दूसरा है कि जो एज है वो सबसे ज़्यादा ज़्यादा बात बड़ी होती है कि ये कवर उनको करता है जो बच्चा है।
हम्म। जी।
बच्चा हम किसको कहते हैं? जो 18 साल के नीचे है।
जी।
जब ये अपराध दिल्ली में हुआ था तो उसके बाद आ, उसका बहुत सी चर्चा हुई। उसके लिए ये सोचा गया कि जो उस अपराध में शामिल था वो जो जुवेनाइल था उसका ही मेन रोल था।
हम्म हम्म। जी।
तो उसके बाद इसमें अमेंडमेंट तब भी आई, उसके बाद भी आई।
हम्म हम्म। हम्म
तो कि क्या है कि ये देखा गया कि जब बच्चे को हम डील करते हैं तो ये देखें कि क्या उसकी फिज़िकल मेंटल एबिलिटी है उसको अंडरस्टैंड करने की, क्या वो जो अपराध कर रहा है, जो एक्शन कर रहा है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस उसको मालूम है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
ये जो बातें देख देख कर ये देखा गया कि जो प्रिलिमिनरी असेसमेंट है बच्चे की होनी चाहिए।
जी।
उसके साथ साथ बच्चे का किसी को नॉलेज है कि कोई बात बच्चे के साथ गलत हुई है या उसको एप्रीहेंशन है कि कोई बात गलत हो सकती है, तो वो व्यक्ति जिसकी जो भी देखता है, जिसकी नॉलेज में आता है, चाहे कोई व्यक्ति है सिविल सोसाइटी का है, चाहे कोई हॉस्पिटल है, चाहे कोई पुलिस वाला है, I mean to say any person around जो ये नोटिस करता है, उसकी ड्यूटी है एक्ट के अकॉर्डिंग कि उसकी रिपोर्टिंग करना।
जी।
जो पॉक्सो की सेक्शन 19 है वो वो कहता है कि रिपोर्टिंग is mandatory.
जी। जी। Ji doctor Sahota, एक बार फिर से आपसे हम सवाल जवाब करेंगे और अपने तमाम दर्शकों को बता दें कि POCSO Act क्या है, कौन-कौन से प्रावधान हैं, तमाम जानकारी आप हमारी टीवी की विंडो स्क्रीन पर भी ये देख सकते हैं। साथ ही साथ राजकुमार चौहान, अब आपसे जानना चाहेंगे कि POCSO Act बनाया गया ताकि क्रिमिनल्स को डराया जा सके, उन्हें पनिशमेंट दी जा सके। आपको क्या लगता है कितनी हद तक जो क्राइम है वो कम हुआ है? चांसेस होते हैं हमेशा कि हाँ कुछ ना कुछ लूज पॉइंट्स रह जाएं, क्या अभी भी लगता है इसमें कोई लूज पॉइंट है और कितना कम हुआ है क्राइम? क्योंकि आपका काफ़ी अरसा हो चुका है इस फील्ड में, तो आपकी नज़र में क्या है कि क्राइम कम हुआ है या नहीं हुआ है?
देखिए, जो POCSO Act लाया गया है उसके मेन तीन प्रोविजंस में उसको डिवाइड किया जा सकता है।
जी।
एक तो जो पेनिट्रेटिव जो सेक्सुअल हैरेसमेंट होती है जी, एक दूसरी है एग्रीवेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल हैरेसमेंट, तीसरा उसके जो हैरेसमेंट होती है उसमें लिया गया है।
जी। जी।
जो इसमें स्पेशल जो प्रोविज़न लिए गए हैं वो इसलिए लिए गए हैं ताकि जो है ना समाज के अंदर इस जो बच्चों चिल्ड्रन पे जो ऑफेंसेस होते हैं उनको रोका जा सके।
जी। जी।
और जो चिल्ड्रन पे जो ऑफेंसेस होते हैं वो मैक्सिमम जो समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर हो रहे हैं, वो वो हो रहे हैं जिस पे चिल्ड्रन जिनके ऊपर विश्वास कर रहा है और उन्हीं के द्वारा उनको सेक्सुअल हरास किया जाता है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
और इस एक्ट के तहत स्पेशल प्रोविजंस ऐसे दिए गए हैं, सपोज अगर कोई बच्चा, कोई माइनर जो चिल्ड्रन है वो अगर पुलिस स्टेशन में जाता है और पुलिस स्टेशन के अंदर ही उसका जो पुलिस ऑफिसर ही उसके साथ सेक्सुअल हैरेसमेंट करे या उसको पेनिट्रेटिव जो है ना उसकी सेक्सुअल हैरेसमेंट हो, तो उसमें उसके अगेंस्ट बड़े कड़े प्रावधान किए गए हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
पुलिस फोर्सेस में अगर कोई डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर ही उसको जो है ना, जो सपोज किया उसकी कोई ट्रीटमेंट चल रहा है या उसको एनेस्थीसिया दिया गया है और डॉक्टर ही उसके साथ कोई ऐसा मिसबिहेव करता है या उसको चिल्ड्रन के साथ जो है ना उसके कोई ऐसा ऑफेंस कमिट करता है, इसके अंदर जो सजा के प्रावधान जो दिए गए हैं इसलिए इतने जो कड़े दिए गए हैं कि ताकि समाज को इन चीज़ों से रोका जा सके।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म।
मैं तो ये समझता हूँ कि जो ये एक्ट जो लेके आया ना, इस एक्ट के पीछे ये मेन जो गवर्नमेंट की जो मंशा है, वो लेजिस्लेटिव की जो मंशा है वो ये है कि इसमें जो ऑफेंसेस को जो स्ट्रिक्ट किया गया, जो सज़ा का प्रावधान जो है लाइफ इम्प्रिजनमेंट और डेथ इम्प्रिजनमेंट तक भी लेके गए हैं, वो इसलिए लेके गए हैं ताकि समाज के अंदर ऐसे ऑफेंसेस ना हो।
हम्म, हम्म। जी। जी, अब अ, म- बहुत शुक्रिया सर आपका।
लेकिन
और अब मैडम डॉक्टर सहोता आपसे जानना चाहेंगे कि अ, बहुत सी बातें हुई, बच्चों की मानसिकता पर बहुत अ, गहरा असर डालता है जो POCSO Act के अंदर आते हैं। ऐसे बच्चों के साथ आप मिल चुकी हैं, कैसी मानसिकता होती है और ऐसे बच्चों को कैसे डील किया जाता है और उनकी प्रोटेक्शन कैसे की जाती है?
देखिए, एक बच्चा बहुत ही नाजुक प्राणी है जिसको ऐसी परिस्थिति में से निकलना पड़े, हम समझ सकते हैं कि कितने डिफ़िकल्ट सर्कमस्टांसेस से बच्चा वो आता है।
जी।
जैसे मैं कह रही थी कि जो मैंडेटरी है रिपोर्टिंग, और इसका यही है कि बच्चे को तुरंत सहायता मिल सके।
हम्म।
इसके साथ साथ ही पॉक्सो के साथ साथ ही वन स्टॉप सेंटर का प्रावधान किया गया है, ताकि जब होता था कि ऐसा कोई अपराध होता था तो उसको हॉस्पिटल मेडिकल ले जाने के लिए, इधर लाइनों में लगाने के लिए, उसकी ये हरासमेंट से उसको बचाया जा सके।
जी। जी। हम्म, हम्म।
एक तो उसका वैसे शोषण हुआ है तो उसको हमारे सिस्टम में से गुजार गुजरने के लिए तो उसको और परेशानी का सामना ना करना पड़े, वन स्टॉप सेंटर का प्रावधान किया गया है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म,
यहाँ एक ही जगह पे उसको यहाँ पुलिस की सहायता मिलेगी, सोशल वर्कर की सहायता मिलेगी, काउंसलिंग मिलेगी, उसके जो भी उसके बयान हैं, उसका स्टेटमेंट जो है वो 164 के तहत वो जो लिया जाएगा उसी जगह पे हो जाएगा, ताकि उसकी हैरेसमेंट ना हो।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
जो ये एक्ट है ये बच्चों की सुरक्षा के लिए है, ये उन परिस्थितियों से बचने के लिए है जो समाज में जो खराब अंशर है, जो बच्चों की मानसिकता का जो उसका दुरुपयोग करते हैं, या कई बार बच्चे स्पेशल होते हैं, उनकी मानसिकता इतनी अच्छी नहीं होती, बहुत बार उनकी एक्सप्लॉयटेशन होती है।
हम्म। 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 जी। जी। हम्म।
तो इसी प्रकार स्कूल में पढ़ते हैं, वहाँ पे कई बार हम रोज़ पढ़ते हैं अनफॉर्चुनेट हैपनिंग्स होती हैं, लेकिन ये कंप्रीहेंसिव लेजिस्लेशन मैडम ठाकुर जी इसलिए लाया गया ताकि हम उन बच्चों की सुरक्षा कर सकें।
जी, डॉक्टर सहोता। हम्म। हम्म। जी, शुक्रिया। हम्म।
इतनी जैसे यहाँ पे मैं जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड में काम करती हूँ, ये उनको न्याय देने के लिए है।
हम्म। जी।
इसीलिए जैसे चाइल्ड वेलफेयर कमेटी हर डिस्ट्रिक्ट में बनाई गई है, जबकि पुलिस के पास जैसे नोटिस में आया, जैसे मैं कह रही थी कि जब किसी के नोटिस में आ जाता है ना, तो सबसे पहला काम है कि स्पेशल जुवेनाइल पुलिस यूनिट हर ज़िले में होती है, उसके नोटिस में लाया जाए।
हम्म। जी। जी। जी।
वो ट्रेंड पर्सन्स होते हैं जो उनको डील करते हैं।
जी। जी।
इसी प्रकार बच्चे की जो स्टेटमेंट है उसको बेस्ट इंटरेस्ट देखते हुए चाइल्ड फ्रेंडली वे से उससे बात की जाए, क्योंकि वो बच्चा जैसे आपने कहा कि कितने ट्रॉमा से गुजर के आया है, उसके पूछताछ में उसको और हरास ना किया जाए।
हम्म। जी। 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 जी, बहुत ज़रूरी है उसको सपोर्ट करना और बोलना। अब आपको रोकना चाहेंगे डॉक्टर सहोता और अब एडवोकेट राजकुमार चौहान के पास आना चाहेंगे। अब आप बताइए कि अ, अगर कोई विक्टिम है और ब- बहुत मुश्किल लगता है जिसके साथ ये सारी चीज़ें हुई होती हैं और कई बार वो स्टेप भी नहीं ले पाता है कि पुलिस तक जाके वो कंप्लेंट कर सके, तो ऐसे में अ, जो विक्टिम है वही सिर्फ अपने अ, अ, खिलाफ अ, जो कुछ भी हुआ है उसकी कंप्लेंट करवा सकता है या फिर जो मेंबर्स हैं फैमिली मेंबर्स वो भी कंप्लेंट करवा सकते हैं? क्या प्रोसीजर रहता है ये पूरा का पूरा कंप्लेंट करने का?
देखिए मैडम, इसमें जो प्रोविजंस है वो ये ये नहीं है कि जो विक्टिम ही उसमें कंप्लेंट कर सकता है। कई बार क्या होता है, बच्चा इतना छोटा होता है कि तीन साल का, चार साल का, पाँच साल का, तो वो उसको पता ही नहीं होता भी मैंने कंप्लेंट भी करनी है।
जी। जी।
वो सिर्फ अपने माँ बाप को अपने उससे बता सकता है, उसके माँ बाप या उसके ब्रदर या उसका भाई जो भी है, उसका जो नियर एंड डियर है वो भी कंप्लेंट कर सकता है।
जी। हम्म हम्म, जी।
और उसकी कंप्लेंट के ऊपर जो है ना इमीडिएटली पुलिस को एफ I R lodge करनी होती है और उस बच्चे को फिर एक सौ चौंसठ के बयान भी जो है ना मजिस्ट्रेट के सामने उसके करवाने होते हैं और इसका उसके साथ में साथ में उसको प्रोटेक्शन भी दी जाती है।
हम्म हम्म, जी।
और बच्चे को ही उसके किसी के प्रेशर में या उसमें नहीं दे रहा है, उस चीज़ का भी वो बड़े अच्छे से ध्यान रखते हैं।
हम्म हम्म, जी।
और पुलिस जो है ना इमीडिएटली जो है ना उसके जो एफ I R registered करके अगर वो जो मुलजिम है, जो भी जिसने भी ऑफेंस किया है उसको जो जितना जल्दी हो सकती है उसको अरेस्ट करके और वो कोर्ट के सामने उसको पेश किया जाता है।
हम्म हम्म, जी, तो प्रोटेक्शन किस तरह की दी जाती है, किन-किन बातों का ख्याल रखा जाता है इस दौरान?
प्रोटेक्शन में उनका सभी बात, इन बातों का ख्याल रखा जाता है कि भाई कभी ये एफ I R registered होने के बाद जैसे कोई चिल्ड्रन है, बच्चा है जिसने जिसके ऊपर जो ऑफेंस हुआ है, जो विक्टिम है, कहीं उसके ऊपर बाहर से जो मुलजिम की तरफ से या उसके रिश्तेदारों की तरफ से जिसने ऑफेंस किया है उसकी तरफ से इन the mean time कोई दबाव ना डाला जाए।
हम्म हम्म हम्म, हम्म।
कभी जो जो उसने बयान पुलिस को दिया है, जो एफ I R registered हुई है, जो उसने सच पुलिस को बता दिया है, इस चीज़ को वो ना बताएं, उसको ऊपर प्रेशराइज किया जाता है, उनको उनको डराया जाता है या उनको कई तरीके से, कई कई बच्चे ऐसे होते हैं जो गरीब परिवार से होते हैं, उनको जो है ना पैसे का या उस चीज़ का प्रलोभन दिया जाता है भी इसका प्रलोभन ना दिया जाए, इसलिए उनको प्रोटेक्शन दी जाती है अभी, ताकि उसको प्रलोभन दे करके उसके जो बयान है उनको बंद ना करवाया जाए, उसको बदला ना जा सके।
हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, जी, जी। जी, अब हम्म।
और सरकार ने इस एक्ट के अंदर जो है ना सबसे अच्छा प्रावधान ये किया है कि गवर्नमेंट ने एक्ट के अंदर इसके लिए एक स्पेशल कोर्ट जो है ना वो जो उन्होंने बनाई है, जो एक एडिशनल सेशन जज लेवल के जो है ना इसको स्पेशल कोर्ट में इसको डील करती है।
जी। जी।
और मोर ओवर कि ऐसा पहली बार किया गया है कि इसके एक्ट के अंदर ही स्पेशल प्रोसिक्यूटर भी अपॉइंट किया जाता है।
जी। जी।
वो इसीलिए किया जाता है कि बच्चों के राइट को प्रॉपर तरीके से उनको प्रोटेक्ट किया जा सके और जो बच्चे के ऊपर जो मानसिक दबाव है वो वो ना रहे, वो कम किया जा सके।
वो कम किया जा सके।
और सेकेंडली जो जिस जिसने भी इसके जो ऑफेंस कमिट किया है उस वो उसको उस बच्चे के ऊपर, बच्चे के परिवार के ऊपर या उसके रिश्तेदारों के ऊपर कोई ऐसा दबाव ना बनाए या कोई ऐसा प्रलोभन ना दे जिससे कि जो जो उससे जो कानून की जो उसकी पेचीदगियाँ हैं उसके वो बच के ना निकल सके।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी, डॉक्टर सहोता, अब आपसे जानना चाहेंगे कि जो विक्टिम हैं, अगर वो पुलिस के पास जाना चाहते हैं तो कितने टाइम पीरियड में वो जा सकता है, कंप्लेंट करवा सकता है और पूरी प्रक्रिया क्या रहती है कंप्लेंट की, क्या बेल हो सकती है इस केस में? पूरा विस्तार से बताइए ताकि तमाम दर्शकों के सारे डाउट्स क्लियर हो सकें।
देखिए, सबसे पहले ये है कि जब कभी ऐसी अनफॉर्चुनेट हैपनिंग होती है तो उसके लिए जैसे मैंने पहले भी बताया कि जिसके भी नोटिस में आ जाए, नॉलेज हो जो एप्रीहेंशन हो।
जी। हम्म, हम्म। जी।
नॉलेज का मतलब है कि उसको है कि बात हुई है, एप्रीहेंशन है कि बच्चा जिस सर्कमस्टांसेस में है उसके साथ कुछ गलत बात हो सकती है, उसकी रिपोर्ट वो व्यक्ति भी कर सकता है, वो इंस्टीट्यूशन भी कर सकता है, हॉस्पिटल भी कर सकता है, बच्चा खुद भी जा सकता है।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म। जी।
जब उसके बयान दर्ज करने होते हैं, जो भी उसमें इंफॉर्मेशन देता है, पुलिस की ड्यूटी है कि उन्होंने हर बात राइटिंग में करनी है।
जी। जी।
उन्होंने जो लिखना है उसको इंफॉर्मेशन देने वाले को पढ़ के सुनाना है।
जी।
अगर बच्चा वो खुद जाता है तो उसके सिंपल लैंग्वेज में वैसे ही रिपोर्ट लिखनी है जैसे बच्चा बोलता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
मान लीजिए कि जो बच्चा बोल रहा है उसकी समझ यानी उसकी लैंग्वेज जो है <clears throat> वो डिफरेंट है, जो समझ नहीं आ सकती, उसके लिए इस एक्ट में ट्रांसलेटर इंटरप्रेटर का भी प्रावधान किया गया है ताकि वो भी प्रोवाइड उसके लिए गवर्नमेंट को पेमेंट के लिए भी कहा गया है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी, जी। जी।
इसके साथ ही साथ आपने कहा जो विक्टिम है, विक्टिम की प्रोटेक्शन के लिए जैसे मैंने पहले भी कहा कि वन स्टॉप सेंटर है।
हम्म, हम्म।
दूसरा है कि विक्टिम को पूरी सुरक्षा दी जाती है।
हम्म,
जो आपने कहा पुलिस के पास जब ऑफ कोर्स पुलिस ही रिपोर्ट दर्ज करेगी, लेकिन पुलिस की ड्यूटी है कि वो एकदम वो चाइल्ड वेलफेयर कमेटी जो स्टेट की है, डिस्ट्रिक्ट की है, उसके नोटिस में लाए।
बिल्कुल। जी, जी।
चाइल्ड वेलफेयर कमेटी उस बच्चे को यहाँ काउंसलिंग का, उसके लिए अलॉटमेंट ऑफ सपोर्ट पर्सन भी दिया जाता है।
जी।
वो जो सपोर्ट पर्सन है बच्चे की थ्रू आउट जितनी जुडिशियल प्रोसीजर है, प्रोसीडिंग है, उसमें उसकी हेल्प करता है, उसके पेरेंट्स को बताता है।
जी। आप काफ़ी लंबे अरसे से केसेस लड़ रहे हैं और इस तरह के बहुत से केसेस आपके सामने आए होंगे, तो ये जो इस तरह के अपराध करते हैं लोग, उनकी मानसिकता किस तरह की रहती है, क्यों वो इस तरह के कार्य करते हैं, क्या रीज़न रहता है, रूट क्या है मेन इस तरह के क्राइम्स करने के पीछे?
मैडम ठाकुर, आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया कि मैं तो ये समझता हूँ कि जो लोग जो जो इस तरीके के ऑफेंसेस करते हैं, मैक्सिमम तो उनमें से जो मानसिक रूप से विकृत लोग ही होते हैं।
जी। जी।
और जो इस प्रावधान में जो इतनी कड़ी सज़ा दी गई है, जैसे कि जो पुलिस फोर्सेस के लिए जो सजा सज़ा का प्रावधान भी बढ़ा दिया गया है, तो ये एक किस्म से आप ये देखिए सोसाइटी के अंदर जो लोग जैसे एडवोकेट है, जैसे उसमें पुलिस स्टेशन है, आपका नर्सिंग होम है, आपके पैरामिलिट्री फोर्सेस के हैं, जहाँ पे अगर बच्चे के साथ अगर ऐसे ऑफेंस हुए हैं तो एक किस्म से जो पुलिस है, जो दूसरे डॉक्टर हैं, वो रक्षक के रूप में बच्चे के काम कर रहे होते हैं।
जी। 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 हम्म हम्म।
जब रक्षक ही भक्षक बन जाए तो उस इसीलिए प्रावधान ऐसे किए गए। मैं ये सोचता हूँ कि जो ये ऑफेंस करता है, जो ऑफेंस अगेंस्ट चिल्ड्रन है, जो वो मुझे लगता है मानसिक रूप से बीमार लोग ही ऐसा करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
और मैं नहीं समझता कि जो सज़ा का प्रावधान रखा गया है वो गलत रखा गया है, बिल्कुल ठीक रखा गया है।
हम्म हम्म
और इसका मैं ये भी सोचता हूँ कि समाज के अंदर जो है ना, कि जैसे आप जो अपने कार्यक्रम के माध्यम से जो है ना जागृति का काम कर रहे हैं, तो इस जो एक्ट के बारे में जो जो नीचे लेवल पे जो है ना सब डिवीज़न में, गांव-गांव में और पंचायत लेवल पे इनके अगर सेमिनार किया जाए, उन लोगों को बताया जाए कि भी ऐसे ऐसे करके जो है ना ऑफेंसेस जो है ना इसमें बहुत ज़्यादा सज़ा आपको होगी, ऑफेंसेस नहीं होना चाहिए।
हम्म। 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 जी।
मैं मुझे ऐसा लगता है कि इस एक्ट के तहत समाज के अंदर जो बच्चों के खिलाफ जो ऑफेंसेस हो रहे हैं, जो उनको जो अब्यूज़ किया जाता है, वो कम होंगे और कम हो भी रहे हैं।
जी। हम्म। जी। डॉक्टर सहोता, ये जो मानसिक स्थिति रहती है बच्चों की, जो विक्टिम्स होते हैं, वो उतनी सही नहीं रहती है, काफ़ी गहरा असर डालती है मानसिकता पर इस तरह की घटनाएं बच्चों के ख़ास तौर से। तो ऐसे बच्चों के लिए रिहेबिलिटेशन कुछ किया जा रहा है, कोई योजनाएं हैं सरकार की जो हैं और लोग उससे अनजान हैं, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए आप।
बहुत खूब आपका सवाल है।
जी।
सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि इस एक्ट में भी, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट में भी ये प्रावधान दिया गया है कि वाइड पब्लिसिटी होनी चाहिए एक्ट की, ताकि लोगों को इनके प्रोविजंस का पता हो, उसकी प्रोटेक्शन कैसे की जानी उसका पता हो।
जी। जी। जी।
और जो विक्टिम है उसको सही इंसाफ मिल सके।
हम्म हम्म। जी।
सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगी कि मीडिया हाउस, फोटोग्राफर, कोई भी स्कूल है, कोई भी पुलिस का है, उसके लिए ये प्रोहिबिशन है कि बच्चे का नाम, बच्चे का पता, बच्चे का स्कूल, किसी प्रकार से भी कोई इंफॉर्मेशन ऐसी शेयर करनी जुर्म है, अपराध है, जिससे ये पता चले कि फलां फलां जो अपराध है वो किस बच्चे के साथ हुआ, किन का बच्चा है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। जी। हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म।
वो प्राइवेसी, कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करने का ये कारण है मैडम कि वो बच्चा उसने बड़ा होना है, उसका आगे फ्यूचर है, उसमें कोई भी ऐसी वादा ना आए, बल्कि ये कानूनन अपराध है।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी।
अगर पुलिस वाले कभी जब बच्चा बड़ा हो जाता है किसी सर्विस के लिए, किसी कारण के लिए, अगर करेक्टर वेरिफिकेशन में कभी भी कोई उसका नाम वाम आ जाए तो उसके लिए वो पनिशमेंट उसको होगी।
जी। जी। जी।
इसलिए उसका बिल्कुल डिस्क्लोज नहीं किया जाता, विक्टिम का पूरा ध्यान दिया जाता, विक्टिम कंपनसेशन का भी प्रावधान है।
जो बहुत अच्छी बात है।
हमारे जो नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी है उनको यहाँ हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो लीगल सर्विस अथॉरिटी है उनको प्रोवाइड करना है फ्री लीगल एड, उनकी प्राइवेसी मेंटेन करनी है, उसका जो इलाज है, जो सबका खर्चा लीगल सर्विस अथॉरिटी ने करना है, साथ ही साथ उसको विक्टिम कंपनसेशन दिया जाता है, ताकि कई बार एक तो उसने जो झेला है वो, और उसके साथ उसको एक्यूज के खिलाफ लड़ने के लिए जो है उसको कोई ऐसा अगर खर्चा है या उसकी फिजिकल हालत ऐसी है कि उसको इलाज के लिए खर्च चाहिए, वो विक्टिम कंपनसेशन का अच्छा खासा इंतज़ाम है।
जी। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उसके लिए जो चाइल्ड वेलफेयर कमेटी है, जो हमारी चाइल्ड प्रोटेक्शन या चाइल्ड राइट्स जितनी भी कमीशन है, जितनी भी एसोसिएशन है, वो सबकी ड्यूटी बनती है और वो सभी काम राइटिंग में होता है।
जी। जी। हम्म।
इसीलिए ये जो एक्ट बना है उसमें ये वाइड पब्लिसिटी, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है चाहे प्रिंट मीडिया है, उसके द्वारा स्पेशल प्रोविजन रखा गया, सेक्शन लिखा गया है कि उसका लोगों को बहुत अच्छे से पता हो, ताकि मैडम ठाकुर जी जब किसी चीज़ का जो अज्ञानता है ना, वो सबसे बड़ा कर्ज है समाज में।
जी। जी। हम्म हम्म। जी। जी। हाँ हाँ। जी।
अगर उसमें हम अवगत करवाएंगे, उसके लिए नॉलेज देंगे, जैसे स्कूलों में गुड टच बैड टच का बताया जाता है, स्कूल की ड्यूटी है, स्कूलों में सेमिनार किए जाते हैं, उसमें कॉन्फ्रेंसेस किए जाते हैं, ताकि बच्चों को उनके पेरेंट्स को बताया जाता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और टीचर की ड्यूटी है कि कोई बच्चा और उनके नोटिस में आता है कि ये बच्चा चुप रहता है, चुप रहता है, बच्चा कई बार वो बात नहीं करता, अगर आगे उसके रिजल्ट खराब आते हैं तो this is the prime duty of the child to know the psychology और उसका जो है रिपोर्ट दर्ज करवानी उस टीचर की ड्यूटी है।
जी। जी। जी, बच्चों को जी अवेयर किया जा रहा है और टीचर्स भी कॉन्शियस हैं। हम्म। हम्म। ji.
मैं बताऊं, मैं चाइल्ड वेलफेयर कमेटी में भी रही हूँ, एक minute I should complete it.
जी जी डॉक्टर सहोता आपको रोकना चाहूँगी। जी।
तो वो कई बार टीचर से द्वारा हमें रिपोर्ट आती है, वैसे पता नहीं चलता क्योंकि बच्चा मासूम है।
जी जी।
Thank you,
जी बिल्कुल जी, थैंक यू मैम. और अब आपसे जानना चाहेंगे एडवोकेट राजकुमार चौहान जी कि ये जो तमाम चीज़ें हैं, हम कंप्लेंट कर देते हैं और बेल भी इसमें नहीं होती है, तो कितने टाइम में इसका फैसला आ जाता है? और तमाम जानकारी संक्षेप में हमारे तमाम दर्शकों को बताइए जो उन्हें अभी तक नहीं है इस एक्ट के बारे में पता।
देखिए, वैसे तो प्रोविज़न इसके अंदर ही है, इसको स्पीडी ट्रायल में लिया जाए और विद इन सिक्स मंथ इसके अंदर जो है ना रिजल्ट आ जाते हैं मैक्सिमम केसेस में।
जी।
लेकिन फिर भी किसी कारण से जो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में डिले हो जाता है या फिर जो पुलिस के जो विटनेसेस है या दूसरे विटनेसेस नहीं आ सकते, थोड़ा डिले हो जाता है, लेकिन एक साल के अंदर अंदर इसमें फैसला नॉर्मली इन केसेस में हो रहा है। और जो सरकार की तरफ से या कोर्ट की तरफ, कोर्ट में भी जो है ना जो केसेस जो ट्रायल चलते हैं, जैसे कि एडवोकेट्स जो है ना किन्हीं भी कारणों से अपने जो उसमें एडजर्नमेंट ले लेते हैं, लेकिन स्पेशली जो POCSO Act के केसेस है उसमें जो कोर्ट की जो है ना स्पेशल इंस्ट्रक्शंस है सभी एडवोकेट्स को, सभी को कि अगर विटनेस वहाँ पे आया उन विटनेस को एग्जामिन किया जाएगा बाकायदा, और कोई भी विटनेस ये नहीं है उसको दोबारा से उसको री एग्जामिन के लिए उसको बाद में बुलाया जाए।
हम्म जी। जी। हम्म
इसलिए जो डिले का जो जो प्रोसीजर अडॉप्ट किया जाता था पहले वो ख़त्म हो चुका है और इसमें विद इमीडिएट इफेक्ट जो है ना इसको पुलिस जो चालान को प्रोड्यूस करती है कोर्ट के अंदर जल्दी से जल्दी, और कोर्ट्स के फैसले भी बहुत ही मतलब शॉर्ट टाइम में आ रहे हैं।
जी। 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 जी, बेहद शुक्रिया डॉक्टर मदनजीत कौर सहोता और एडवोकेट राजकुमार चौहान जी।
thank you, thank you, thank you.
इतनी महत्वपूर्ण जानकारी आपने हमारे तमाम दर्शकों को दी और अपने तमाम दर्शकों को हम बताना चाहेंगे कि इस कार्यक्रम को आप Chandigarh के यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं और इसके साथ साथ सैटेलाइट के सभी प्लेटफॉर्म्स पर भी आप DD Chandigarh पंजाबी ये जो प्रोग्राम्स हैं ये सारे के सारे आप देख सकते हैं। और आज काफ़ी महत्वपूर्ण डिस्कशन हमारी हुई ये जो POCSO Act था इसके ऊपर, और ये बताया गया कि कितना महत्वपूर्ण है, कितनी जल्दी इस पर फैसला हो जाता है और बच्चों को जो ख़ास तौर से नाबालिग हैं उनकी सुरक्षा के लिए एक्ट बनाया गया है। और अगर हम झिझकते रहेंगे और खुलकर सामने नहीं आएंगे तो हमारा शोषण होता रहेगा। इसलिए ज़रूरी है, क्योंकि आपकी पहचान इसमें गुप्त रखी जाती है, तो आप बढ़कर सामने आइए, किसी भी तरह के दबाव में आप ना रहिए और उत्पीड़न को आप ना सहें। यही इस कार्यक्रम में आज का मैसेज था। तो आप इसी तरह से देखते रहिए DD Chandigarh और अब आपसे लेना चाहेंगे विदा। नमस्कार।
नमस्कार।